नमस्कार, स्वागत है आपका Insaaf Ki Awaaz में। मैं हूं अभिलाषा दुबे और आइए देखते हैं आज की ताजा खबर।
दर्शकों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा बजट 2023 से 2024 की घोषणा कर दी गई है। तो आइए जानते हैं बजट की पांच सबसे बड़ी बातें। मिडिल क्लास के लिए सात लाख तक की आय पर कोई इनकम टैक्स नहीं लगेगा। निचले तबके के लिए गरीब कल्याण अन्न योजना में मुफ्त अनाज एक साल और मिलेगा। युवाओं के लिए स्टार्टअप फंड और तीन साल तक भत्ता मिलेगा। इंटरनेशनल स्किल इंडिया सेंटर्स बनेंगे। आदिवासी क्षेत्र के लिए एकलव्य स्कूलों के लिए अड़तीस हजार आठ सौ टीचर अपॉइंट किए जाएंगे। आदिवासी गांवों के विकास के लिए पंद्रह हजार करोड़ महंगा सस्ता एलईडी टीवी मोबाइल सस्ते होंगे। सिगरेट पर टैक्स सोलह प्रतिशत बढ़ाया गया, ये अब महंगी होगी। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के बजट भाषण में सबसे बड़ी बात इनकम टैक्स स्लैब में बदलाव की रही है। उन्होंने आठ साल बाद स्लैब बदला और सात लाख की आमदनी पर टैक्स छूट देने की घोषणा कर दी है। सीतारमन को ये पांचवा और देश का पचहत्तरवां बजट है। उन्होंने इस बार पहले की तुलना में कम समय लिया। इस बार का भाषण महज एक घंटा सत्ताईस मिनट का था। इस साल नौ राज्यों में और अगले साल देश का चुनाव है। इसका असर बजट भाषण में दिखा। सीतारमन ने कहा कि जब पूरी दुनिया कोरोना और युद्ध के चलते मंदी की राह पर है, तब भारत की ग्रोथ बाकी देश के मुकाबले मजबूत है। बजट के बाद तीन बड़े मुद्दों पर सीतारमन के बयान। महंगाई, आपने देखा कि महंगाई नीचे आई है, हमने कदम उठाए हैं, हमारा ध्यान उस पर है। गेहूं का मार्केट में रिलीज करने का फैसला लिया गया है, इससे गेहूं के दाम कम होंगे, रसोई में महंगाई कम होंगे। ये एक्शन तो पहले ही हो गया है। महिला परिवार का हिस्सा है, इनकम टैक्स में छूट का फायदा उन्हें भी होगा। रोजगार, दस लाख करोड़ का कैपिटल इन्वेस्टमेंट किया गया है, प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं, पैसा इनके लिए दिया जा रहा है। ये प्रोजेक्ट्स बिना रोजगार के कैसे पूरे हो सकते हैं? बजट का मकसद, बजट में महिला सशक्तिकरण, पर्यटन के लिए एक्शन प्लान, विश्वकर्मा के लिए योजनाओं और ग्रीन ग्रोथ पर फोकस है।
खबरों में फिलहाल इतना ही। कल फिर हम हाजिर होंगे एक नए समाचार के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।